अपने घरवालों को छोड़ा इस आत्मी से शादी की मैंने मैं आज के बद तुम्हें कभी हाथ के उठाऊगा तरे लाइफ ना सब कुछ ठीक चर रहा है ना तेरी प्रब्लम के आगे मेरे प्रब्लम कुछ भी नहीं मैं और जय को दुखा नहीं दे सकती अपने प्रब्लम के लाइफ नहीं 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 चाहेते ना मीनू कबसे वेट कर रहा हूँ या चाहे दे दो मीनू क्या चाहे चाहे लगा के रखा है कहां से बनाओ चाहे आज घर में फिर से पानी नहीं है अधर में बेखार में गुश्टा कर रही हो यारcr इनी चोटी सी बात हे मां बाहर से लेके आजाता हूँ मैंने कहा ना तुमसे कि हमारी कंडिशन अभी सही नहीं है, कि हम अच्छे गर में शिफ्ट करें फो टाइम दो मुझे एक साल हो गया है जै और तुम मुझसे सिफ टाइम मांग रहे हो इस गरीबी की हालत में तुम्हारे साथ जिंदे की बितानी बढ़ रही है मुझे इससे अच्छा होता कि मैं तुमसे शादी ही नहीं करती हा तो मैंने कहा था मुझसे शादी करने के लिए मैंने की जब अच्छती तुमार साथ तुम खुद अपना घर चोड़ गायती मुझे शादी करने के लिए क्योंकि मुझे पता नहीं था कि तुम इतने गय गुजरे इंसान हो अगर मुझे पता होता तो मैं तुमसे कभी शादी नहीं करती मुझे लगाता तुम शुप के साथ गुमते हो तो शुप जैसे अमीर होगे लेकिन मैं गलत थी इससे अच्छा होता मैं शुप से शादी कर लेती बहुत हो गया तुम्हारा जै तुमने मुझे थपड मारा हो अब देखो मैं क्या करती हूँ अबने घरवालों को छोड़ा इस आत्मी से शादी की मैंने और उसका उसका यह सिला दिया मुझे तपल मारा मुझे सिंथी की परबाद होगे वे लिए पगवा नहीं जीना मुझे में बिल्कुल पे नहीं जीना मुझे मेनू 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 दरवाजा खोलो यार्ड यार्ड बुस्ते में हो गया मुझे मेनू मेनू दरवाजा खोलो मेनु, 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 म मुझसे गलती हो कि मैं आज के पर तुम्हें कभी हाथ नहीं उठाऊंगा क्या क्या सपने देखे थे जै मैंने और तुमने तुमने मेरे सारे सपने तोड़ दी पर मेरा प्यार तुमारे लिए हमेशा सचा रहा है और रही बात मिडिल क्लास फैमिली की तो नया बिजने शुरू करने वाला हो ना बस तोड़े फंड्स की जरूँत है फंड्स मिलना क्या इतना असान है कौन देगा तुम्हें फंड्स मेरा दोस्त शुबैना उससे महूंगा उसके लिए आट दस लाग रुपे कोई बड़ी बात नहीं है हम शाम को जा रहे हैं नो उसके घर पे मैं बात करता हूं उससे रिपोर्ट्स दिखाना इनके सर डॉक्टर क्या कहती है रिपोर्ट्स के अनुसार इनकी हलत में काफी सुधार है एक स्कूर डॉक्टर बट उनकी बॉड़ी में कोई मुव्मेंट नहीं हो रहा है प्रेखर शुब ऐसे केसिज में कुछ भी पक्का नहीं होता बहुत से केसिज ऐसे समने आये हैं जिन में रिपोर्ट्स के अनुसार मरीज बिल्कु नॉर्मल होते हैं पर फिर भी कोमा से बाहर नहीं आये होते पर जिस तरह से आप इनकी देखभाल कर रहे हैं वो रियली काबले तारीफ है और मुझे उम्मीद है कि आपकी मिनत जुरूरंग लाईगी सुना पापा आपने आप बहुत जल ठीक हो जाएंगे आना मा अच्छा मा आप मैं चलता हूँ मुझे ओफिस के लिए लेट हो रहा है पिठा वो जय और मीनू का क्या हुआ आज आने वाले थे ना हाँ मा वो शाम को आ रहे हैं मैं आते हो इनको पी कर लूँ मा चलो ठीक है अच्छा मैं निकलता हूँ हाँ अच्छा मैं निकलता हूँ हाँ अटिक्या मा लव यू रे बाई माँ ये मिनू वेलकम आओ तुम बैटो मैं पानी लेकर आती हूँ हम थैंक्यू और जय कहां पे है जय उपर है रेडी हो रहा है क्या तुम तैयार हो कर बैठी हो अभी तक तैयार हो रहा है हाँ वो थोड़ा लेट लटीफ है उससे थोड़ा वक्त लगता है हाँ उसे और अच्छ शुब एक बदा बता जभी आते हो किसी काम से या जाते हो कभी कबार ऐसे ही आ जाय करो तुम तो जानती हो ताइम हें हम ताइम नहीं मिलता या गंजर्फ॰िंड के साथ बिजी रहता है गंजर्फृंड वोई मेरी हां तुम अच्छ यह मालु मेरी कोई गल्फरंड बल्फरंड नहीं है. फिभी तुम ऐसा बोल रही हो. सारा दिन, सारा दिन यार काम में निकल जाता है. वक्त का बता ही नहीं जलता. गर घर से ओफिस, ओफिस से घर, यही दिन्दगी है मेरी. और तुम्हें तो बता ही है, यार, पापा का क्या हाल हुमका भी टाइम देना पड़ते हैं हाँ वो तो है लेकिन हमेशा जैसे मिलने आते हो कभी कबार मुझसे मिलने आ जाये करो दिन बार बोरियत हो जाती है मैं भी तो तुम्हारी फ्रेंड हो ना अरे शुप आगे है तू अब हमें आये तो जमाने हो गए एक तुम हो कि तैयार होने का नाम नहीं ले रहे हो बेट ना चाही की निकलता है अभे नहीं भाई मा इंतिसार कर रही है चलो कैसा लगा खाना आंटी बहुत डिलिशिस है सच बताओ तो आपके आथ का खाना का के ममी की आद आगी अगर एसी बात है तो तुम मेरे पास आजाए को तुमें मा की याद भी नहीं आएगी और मेरा भी मन लगा रहेगा वैसे भी कभी कबार बोरियत से होती है पका आजाओंगे आँटी लेकिन अगर बोरियत की बात है तो आप शुप की शादी क्यों नहीं कर देती यह अगर मेरी सुने तब ना तुम ही समझाओ इसे वैसे अगर तुम्हारी नजर में कोई लड़की है तो बताओ कल ही इसकी शादी करवा देती हूँ नो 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 अगेन मा यार, तुम हमेशा मेरी शादी के पिछे पढ़ जाती हूं और मेरे तुम? यार, तुम्हारे पास और करे टोपिक नहीं है क्या? सही तो कह रही, आνटी तुम्हारी उम्र हो गए है शादी की और आंटी, इस गर को ज़रूरत है ना? हुआ हम्... और जय, तुम क्यों चुप बैठे हो? समझाओ अपने दोस्त को. अब मैं क्या बोलो, अंटी? आपर एक बात है शुप. सादी से पहले जितने मजे करने कर ले. क्योंकि शादी के बाद तेरी पूरी लाइफ, वाइफ की डिमांड पूरी करने पर निकल जाएगी. जय, यार एक बाद बता, तेरी लाइफ न सब कुछ ठीक चल रहा है ना? हाँ या, ठीक चल रहा है. वो तुझे तो पता है ना, मैं अन्या बिजनस करने वाला था. सब प्लान हो गया है, बस थोड़े फंड्स की जरुवत है. मैंने बैंक से बात की है, लोन की पर यार कोई रिस्पॉंस नहीं दे रहा है. समझ नहीं आ रहा है क्या अकभी. कश मैं तरी हेल्प कर सकता जाए. पर यार तू तो जानता है, पापा का इलाज चल रहा है. और तू माने गाने के भार अफ़ते लाखों का भी लाता है यार. और जबसे पापा का एक्सिदेंट हो है ना, तबसे बिजनस भी ठब पड़ गया. तुझे सच बताओं कभी-कभी ना समझ नहीं आता कि मैं क्या करूँ गया. जब तू चिल कर इतने टेंशन मत ले, यार. मैं तुझे पैसे थोड़ी मांग रहा हूँ. बस बता रहा था तुझे. यार तू मेरी इंस्पिरेशन है. तेरी प्रब्लम के आगे मेरी प्रब्लम कुछ भी नहीं. तुबस अपना पापा के द्यान रख. मैं समाल लूँगा अपना. लव यू ब्रो. सच मताओं, तुझे कभी-कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि पता नहीं पापा ठेक भी हो भाएं के नहीं? ऐसा क्यों बोल रहा है? नहीं समझाता मुझे कुछ. बहुत बुरा लगता है. तुझे बयाद नहीं कर सकता, यार. किपनी तकलीफ में रहता हूँ. पर जब भी तुम दोनों के पास आता हूँ. दिल को बहुत सुकून मिलता है. थारी टेंशनस ना चली जाती है गहींपे. थैंक्स. तो नहीं होता ना पदा नहीं मेरा क्या होता. अब दिल छोटा मत कर. अचिल कर. इसरा. कैसे हो आंटी ये सा? पैटा, तुमारे शादी से कुछ दिन पहले की बात है. इनने किसी अरजन काम से ना सिख जाना था. थाइम कम होने की वज़े से ये खुदी गाड़ी लेकर निकल गए. और फिर वही रास्ते में इनका एक्सिटेट हो गए. हिमनत रखे आंटी. भगवान ने चाहाना तो अंकल बहुत जल ठीक हो जाए. मैंसे आप इनके लिए नर्स क्यों नहीं रख लेती? कैसी बात कर रही हो, बिटा. मेरे होते होए इनके लिए नर्स. नर्स तो सिर्फ देखबाल करती है. वो अपना पन, उसने, जिसकी इने सबसे ज़्यादा जरूत है, वो तो सिर्फ में ही दे सकती हुना, तो आफ्टर ओल मैं इंकी बीवी हूँ, एंसे ऐसे मोह नहीं मोट सकती. मीनू, चलो देर हो रही है. चलिए अंटी, मैं निकलती हूँ. अरे, रुको बेटा. एक मिनेटा. ये तुमारे लिए है. अंटी, इसकी क्या जरूरत थी? तुम पहली बार हमारे गर आई हो, खालिया थोड़ी ना जाने दूगी. तांक्यू. वेल्कम. चले. अरे, शूप. वे, जय है? जय है तो नहीं है. बेट वो आते ही होगा. आओ. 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 एए! मेरे कमर, मेरे कमर में बहुत सोड़ से चोट लगी. आओ. आओ. मुझे, प्लीज. मेरे कमर में चोड़ दो, प्लीज. उठा उठाने जा रहा? आओ. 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 तुम परको मैं मेडिसीन लिख्यातो है? क्या करें दो तुम? आओ. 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 कर दो हम आप कर दो दो झाल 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 पूर्णी माँ पूर्णी माँ पूर्णी माँ थान गया था कि मैं पूर्णी माँ को कभी भी माप नहीं करूंगा मैं सिफ इंतिजार कर रहा था मौके का कि कभ पूर्णी माँ घर में अकेली हो और मैं उसे मार दूँ उस राज जब शूब घर में नहीं आया तो आप आप ठीक हो गए अप ठीक हो गए अपने सुनने को कुछ नहीं बचा है अपनी नाखो से देखा है मैंने तुझे उस जाय के साथ तुझे क्या लगा था मैं कभी भी ठीक नहीं होंगा हरे mere घर में किसी और के साथ रंगरलिया मनाएगी और मैं देखता रहूंगा नहीं पूर्णी माँ मैं तुझे कभी भी मॉहाब नहीं करूंगा अब bite करूंगा अब सुमीर तु और फिर पूर्णी मा को मारने के बाद मैं फिर से आके अपने बैट पर लेड़ गया और ना ठीक होने का ना टक किया जिससे किसी को भी मुझ पर शक ना हो काश तुम्हें पता होता कि तुम अपनी बीवी की वज़े से ठीक हुए हो रही बात उसके धोका देने की तो उसने तुमको धोका नहीं दिया वो तो जय उन्हें ब्लैकमेल कर रहा था काश तुम्हें उनको मारने से पहले एक बार उनसे बात की होती कि दर्द को संझा होता ये क्या कह रहे हो तुम इंस्पेक्टर ये सच बोल रहे है बाबा तेन सो पैसट दिन का हर एक लमा उन्होंने आपके नाम कर दिया और आपने ये जिला दिया उनको आइड यू बापा ये क्या कर दिया मैंने अब जो पश्तावा करना चेल में चल कर कर दो और शुब कहीं ना कहीं सब के पीछे तुम भी सिम्मेदार है अकर तुमने अपने आपको कंट्रोल में रखा होता और मीनू के साथ में संबंद नहीं बनाये होते शायद जाहिए सब कुछ करता ही नहीं झाल झाल झाल